One good evening and welcome back to my new vlog. तो ये वीडियो जो है ना, ये फ्राइडे से शुरू हो रहा है। तो इस वाले व्लॉग में आपको तीन दिन का जो है वीडियो दिखेगा मतलब फ्राइडे, सैटरडे और संडे का भी। तो मेरा मन नहीं हो रहा था फ्राइडे से कुछ शूट करने का मतलब ऐसे ही मन नहीं हो रहा था। कभी कभी लगता है ना कि आज कुछ शूट नहीं करते तो मैंने थोड़ा थोड़ा सा ही जो है रिकॉर्ड किया। यहाँ पर वेदांश करा है पूजा और आज बहुत दिनों बाद मेरा मन हो रहा था कि मैं वो जो कैंडल्स होते हैं ना, जो खुशबू वाले कैंडल्स होते हैं, ये दिवाली के टाइम पे हम लोग लेकर आए थे, इनको जलाऊं। तो मैंने क्या किया, वो जो बाउल था आपको याद होगा, उसमें थोड़ा सा जो है पानी कलर करके रख दिया था मतलब पानी में थोड़ा सा ऑरेंज कलर डाल दिया था और खुशबू वाले कैंडल जो है ना वो जला दिए थे। तो बहुत अच्छा सा लग रहा था। उसके बाद फिर फ्राइडे मैंने कुछ भी शूट नहीं किया। अब यहाँ पर मैं आप लोगों से मिल रही हूँ सैटरडे मॉर्निंग। तो छुट्टी का दिन था और बस यहाँ पर हो रही है नाश्ते की तैयारी। तो मैं बना रही हूँ मूली के पराठे। तो इस दिन ना सबकी अलग अलग फरमाइश थी। हस्बैंड को खाने थे मूली के पराठे और वंशी का विधांश को खाना था कॉर्नफ्लेक्स। तो बस यहाँ पर जो है मैंने एक दो मूली ले ली है और उसको अच्छे से जो है ग्रेट करूँगी और उसके बाद मैं बनाऊँगी मूली के गर्मा गर्म पराठे। मैं पराठे नहीं खाने वाली हूँ, मैं सिर्फ जो है रोटी खाऊँगी। अभी फ़िलहाल मैं पराठे छोड़ रही हूँ कुछ टाइम के लिए। और पता है क्या होता है कि <laughs> ये जो पराठा मैं इस टाइम पे बना रही हूँ ना, ये मेरा फेवरेट पराठा है। मुझे ही पता है मैंने कैसे कंट्रोल किया, बट अभी कुछ टाइम के लिए मुझे जो है ये छोड़ना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने ना मूली में थोड़ा सा नमक ऐड करके उसको रख दिया था थोड़ी देर के लिए, ताकि उसमें से एक्स्ट्रा का जो पानी है वो भी निकल जाए। और इस बीच मैं गूंद लूँगी आटा और थोड़ा सा जो है आटे में डालूँगी अजवाइन और थोड़ा सा नमक। यहाँ पर नमक जो है ना ख़त्म हो गया था। अभी मैंने जो अपना वाइट वाला नमक है उसको रिप्लेस कर दिया है जो सेंधा नमक होता है ना, पिंक सॉल्ट जिसे बोलते हैं उससे। तो इससे पहले मैंने आपको बताया भी था शायद जब मैं ग्रॉसरी शॉपिंग करके लेकर आई थी उस टाइम पे ही। तो अब मैं यही वाला नमक जो है यूज़ करने वाली हूँ। मैंने बहुत सारे चेंज किए हैं अभी फ़िलहाल अपने खाने पे, आगे आगे वीडियोस में ना आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो आ, मुझे भी लग रहा है कि मुझे कुछ चीज़ों को जो है बदलना पड़ेगा और अपनी लाइफस्टाइल को थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। तो ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, इन दो दिनों में मैं आपको आगे वीडियो में शेयर करूँगी जो आने वाले व्लॉग्स होंगे। तो फ़िलहाल तो मैं बस यहाँ पर देखिए आटा वगैरह गूंद रही हूँ और अच्छे से आटा गूंदने के बाद फिर मैं बनाऊँगी गर्मा गर्म पराठे। तो वेदांश ने बोला था कि उसको कॉर्नफ्लेक्स खाना है, लेकिन जब मैं आटा गूंदने लगी तो उसने बोला मम्मा मुझे कॉर्नफ्लेक्स नहीं खाना है, अब मुझे दही और पराठा खाना है। उसको पर्सनली दही पराठा बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने मूली को अच्छे से निचोड़ दिया है जितना भी इसमें पानी था, और खूब सारा हरा धनिया कट कर दिया है। थोड़े से ड्राई मसाले इसमें ऐड करूँगी और इसमें मैं दो से तीन हरी मिर्ची भी कट कर दूँगी और इसको अच्छे से जो है मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर आप लोगों से कुछ बात करनी है मुझे, और मेरे वीडियो में कमेंट आ रहे हैं स्वाति और शशांक को लेकर।
कि आपके भाई ने भी व्लॉगिंग छोड़ दी है और आपकी भाभी भी वीडियो नहीं बना रही है। दी प्लीज़ बताइए कि क्या हो गया है ऐसा जो उन्होंने एकदम से जो है वीडियो बनाने बंद कर दिए हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं भाई का बताती हूँ कि भाई जो है ना वो उसका अपना एक अलग काम है, मतलब वीडियो तो वो एक शौकिया तौर पे कर रहा था, ये अब ऐसा नहीं था उसे कि नहीं मुझे व्लॉग से कुछ अर्न करना है या कुछ ऐसा नहीं था, वो सिर्फ शौक़ के लिए वीडियो बना रहा था। लेकिन उसका जो अपना काम है जिससे एक्चुअली वो अर्न करता है तो अभी वो उस चीज़ में ज़्यादा फोकस कर रहा है, तो इस वजह से जो है उसने वीडियो बनाने फ़िलहाल छोड़ दिए हैं। और अभी मुझे तो कोई आइडिया भी नहीं है कि वो कब तक जो है वीडियो बनाएगा। हालांकि मैं तो उसको फोर्स करती रहती हूँ कि भाई इसको छोड़ मत, लेकिन अपना जो मेन काम है ना वो देखना ज़्यादा ज़रूरी है, तो इस वजह से उसने जो है फ़िलहाल के लिए वीडियो बंद कर दिए हैं। अब बारी आती है स्वाति की। तो स्वाति का ये है कि उसका भी जो मेकअप स्टूडियो जो ओपन होना था वो हो चुका है और वो वहाँ पर बिज़ी है। तो जहाँ तक रही व्लॉगिंग की बात, तो स्वाति ने भी व्लॉगिंग शौकिया तौर पे ही शुरू की थी कि जब तक उसका मतलब स्टूडियो वगैरह नहीं बन रहा है तब तक उसने जो है व्लॉगिंग शुरू की थी। अब क्या है ना, क्योंकि उसका मेकअप स्टूडियो बन रहा है और उसका मेन काम वही है कि वो अपना जो है उसी से ही अर्न करेगी, तो इस वजह से वो थोड़ा सा व्लॉगिंग से अभी दूर है। हालांकि उसने मना नहीं किया है, वो कह रही थी कि मैं वीडियो बनाऊंगी, लेकिन वही है कि अभी ना दोनों में से किसी को भी टाइम नहीं लग पा रहा है, क्योंकि जब स्वाति जैसे वीडियो बनाती थी ना तो जो एडिटिंग का काम होता था वो भाई हमेशा करता था उसका, स्वाति थोड़ा सा कम करती है एडिटिंग। तो अभी भाई के पास तो बिल्कुल भी टाइम नहीं है और स्वाति भी अभी फ़िलहाल काफ़ी ज़्यादा बिजी है। तो आने वाले टाइम पे शायद स्वाति के व्लॉग्स आएंगे, लेकिन मतलब रेगुलर शायद ही आए, हो सकता है हफ्ते में दो या तीन जो है वीडियो आए, तो थोड़ा सा भी टाइम लगेगा। बाकी की अपडेट मैं आपको <laughs> और बता दूंगी। और आप लोग बार बार बोलते हो कि दी आप इस बारे में बात क्यों नहीं करते हो, तो देखिए इस बारे में बात मैं इसलिए भी नहीं कर रही थी क्योंकि मैंने शायद पहले बोला भी था। अभी जब बीच में मैं हरिद्वार गई थी तो मैंने आपको बताया था उस टाइम पे ही कि अब इसका मेकअप स्टूडियो खुलेगा, तो अब थोड़ा सा व्लॉगिंग के ऊपर ना थोड़ा सा कम ही ध्यान होगा, क्योंकि देखिए जो आदमी का मेन काम होता है ना वो उसी पे ही फोकस करता है। तो बातें ना मैंने पहले क्लियर कर दी थी हरिद्वार जाके, तो इसी वजह से बार बार मैं एक सेम चीज़ पे बात नहीं कर रही थी। लेकिन वही है कि अभी कुछ टाइम से बहुत बार जो है ये वाले कमेंट आ रहे हैं कि आप बताते नहीं हो। फिर पता है क्या होता है, अगर मैं इस चीज़ पे बात ना करूँ ना तो फिर हो सकता है कि आप लोगों का माइंड इधर उधर जाए या कोई कुछ भी सोच सकता है, है ना। तो इस वजह से क्लियर करना चीज़ों को ज़रूरी था। बाकी मैं स्वाति से पूछ लूँगी भाई नेक्स्ट वीडियो कब आ रहा है, आप लोगों को बता दूँगी। और मैं उसको बोलती हूँ कि तू भी थोड़ा सा फोकस कर लिया कर अब जब vlog शुरू किए हैं। लेकिन वही है देखिए थोड़ा सा टाइम की प्रॉब्लम है, क्योंकि उसका मेन जो स्टूडियो वाला था जिसके लिए उसने जो है इतनी मेहनत करी थी और डेढ़ दो साल वो लोग घर से थोड़ा अलग भी रहे थे क्योंकि उसको सीखना था, तो वो चीज़ उसके लिए फ़िलहाल ज़्यादा ज़रूरी है। और व्लॉगिंग ये है शौकिया है, तो हाँ कभी-कभी हफ्ते में एक दो व्लॉग वो डाल दिया करेगी। तो बस यही था रीज़न। और यहाँ पर देखिए अभी ये जो टाइम है ना, ये सैटरडे वाला ही वीडियो चल रहा है। तो पराठे वराठे बनाने के बाद मैंने अपना थोड़ा बहुत डस्टिंग वगैरह का काम किया और जिन सोफ़ों में मैं बच्चों को नहीं बैठने दे रही थी, वहाँ पर बच्चे बैठ के ही माने। उन्होंने बोला कि मम्मा एक दिन तो हमें बैठने दो। तो फ्राइडे को वो बैठे और ऐसे बैठे कि उन्होंने सारे कवर जो है ना इधर उधर फैला दिए थे। तो बस थोड़ा सा ड्राइंग रूम वगैरह मैंने ठीक किया, उसके बाद वहाँ पर डस्टिंग की और अब आ गई हूँ थोड़ा सा किचन समेटने के लिए। तो बस यहाँ पर भी काउंटर टॉप वगैरह क्लीन करूँगी और उसके साथ ही मैंने जो है ना राजमा भी बॉईल करने के लिए चढ़ा दिए हैं। तो दोपहर का भी जो है ना सोचना पड़ता है, छुट्टी के दिन तो खास कर जो है ना ध्यान में रखना पड़ता है इन सारी चीज़ों को कि भाई दोपहर में क्या बनेगा और फिर रात को क्या बनेगा। और हाँ, एक कमेंट भी आया था अभी कल परसों का ही कमेंट है कि आप लोग चार जने हो लेकिन फिर भी जो है आपका नाश्ता भी बनता है, लंच भी बनता है और डिनर भी बनता है। तो यार देखिए, चाहे चार हो चाहे दो हो, खाना तो बनाना ही पड़ता है। और अपने लिए तो एक बार को ना हम लोग आलस कर भी देते हैं, लेकिन जब बच्चे और हस्बैंड साथ में होते तो आप आलस नहीं कर सकते हो, क्योंकि तो एक रूटीन सही है कि हाँ सुबह नाश्ता अलग बनेगा और फिर दोपहर में खाना अलग बनेगा और रात को अलग बनेगा। हाँ, कभी-कभी ये ज़रूर हो जाता है कि अगर रात की सब्ज़ी वगैरह बची हो तो फिर सुबह जो है सब्ज़ी बनाने की टेंशन नहीं होती है, वहाँ पर हम सब्ज़ी स्किप कर देते बनाना और फिर सीधे जो है पराठे ही बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने फटाफट से फिर घर में झाड़ू वगैरह लगाई और अब मैं लगा रही हूँ पोछा। जब तक मैंने ये सारा काम किया ना, उस बीच जो है राजमा भी बॉयल हो चुकी थी अच्छे से। तो फिर वही हम लोगों ने जो है लंच वगैरह किया और पूरा सैटरडे ऐसे ही निकल गया, पता ही नहीं चला। और उस दिन भी फिर दोपहर के बाद मेरा कुछ भी शूट करने का मन नहीं किया। अब आ गए हैं हम लोग संडे। तो संडे का दिन मतलब आज का ही दिन है, सुबह का वक्त है और घर के सारे काम हो चुके थे, मैं भी नहा धो गई थी। बैल्कनी में आई तो देखा कि इतनी धूल मिट्टी थी, क्योंकि ना हस्बैंड ने ये धूल मिट्टी की थी, क्योंकि था कि जो हमारा एक्वेरियम है उसकी जितनी भी मिट्टी थी वो मेरे हस्बैंड ने इसी बैल्कनी में जो है सुखाने के लिए रखी हुई थी। तो वो सूख गई, फिर थोड़ा थोड़ा सा हवा के साथ उड़ी तो यहाँ पर धूल मिट्टी हो गई। हाँ, और एक्वेरियम को भी अब हम लोग ठीक कर रहे हैं, दोबारा से सोच रहे हैं उसको ठीक करना और उसमें फिर से हम लोग फ़िश लेकर आएंगे, लेकिन इस बार हम उसमें कुछ चेंज करेंगे जो आगे आने वाले वीडियोस में आपको दिखेगा, उसी टाइम पे मैं शेयर करूँगी। फ़िलहाल प्रोसेस जो है ना वो शुरू हो चुका है। तो बस बालकनी वगैरह मैंने वॉश करी, उसके बाद ये कपड़े थे, आज मशीन लगानी तो ज़रूरी थी क्योंकि सारे बच्चों के जो भी स्कूल ड्रेस वगैरह है ना वो मुझे आज ही वॉश करनी है। मैंने ना पहले ये थोड़े से कपड़े लगाए थे जो कि धुल चुके थे, अभी दोबारा मशीन लगानी है और आज कम से कम तीन से चार बार मशीन तो आराम से लगेगी क्योंकि कपड़े थोड़ा सा ज़्यादा है। और मौसम देखिए, मतलब धूप छाँव वाला ऐसा मौसम हो रहा है, तबीयत ख़राब होने वाला मौसम हो रहा है। मेरे भी ना सुबह से ही ना सर में दर्द हो रहा था, एक साइड मुझे साइनस की भी थोड़ी सी प्रॉब्लम है, तो जैसे ही मुझे हल्का सा भी कोल्ड शुरू होता है तो मेरी एक आँख में और मतलब एक साइड ना पेन शुरू होने लग जाता है। इस टाइम तक भी मुझे दर्द हो रहा था, फिर मैंने मेडिसिन ली, थोड़ा सा रेस्ट किया, फिर जो है मेरा सर दर्द उतरा है। और इस सर का दर्द होता है ना इतना ख़राब होता है ना कि फिर उसके बाद ना ऐसा लगता है बस लेटे रहो, कुछ काम मत करो। और आज संडे का दिन बहुत ज़्यादा बिजी होने वाला है क्योंकि काम बहुत सारे हैं। तो यहाँ पर देखिए वंशिका जो है अपना वही महादेव देख रही है, वो तो छोड़ ही नहीं रही है, महादेव के अभी एपिसोड देख के ही रहेगी। लेकिन हाँ फ़िलहाल अभी कम कर दिया है क्योंकि अभी एग्ज़ाम शुरू हो चुके हैं। पर यह है कि चौबीस घंटे भी बच्चे तो नहीं पढ़ सकते, तो मैं उसको एक आधा एपिसोड जो है आधा पौन घंटे का वो देखने देती हूँ। और बस मैं यहाँ पर कर रही हूँ कपड़े फोल्ड। वेदांश बाहर बैठ के जो है अपना एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा है क्योंकि उसका मंडे जो है पहला एग्ज़ाम है। वंशिका की छुट्टी है लेकिन उसका एग्ज़ाम है। तो बस इसी के साथ जो है मैं अपने इस वाले वीडियो का यहीं पर एंड करूँगी। तो ये था छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.